हेलो फ्रेंड, निटिंग डिज़ाइन में देखिए बहुत ही खूबसूरत प्यारा सा हमारा टू कलर डिज़ाइन जो ये इस तरह से तिरछी तिरछी लाइन गई है। आप किसी भी sweater में, जैकेट पे, कार्डिगन, बेबी फ्रॉक, कहीं भी इस डिज़ाइन को बनाइए किसी भी प्रोजेक्ट में, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी हमारी डिज़ाइन बन के आएगी। तो आज के वीडियो में हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस दो रंग की डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सिक्स सिक्स के मल्टीपल फंदे चाहिए तो ये डिज़ाइन हमारी सेट हो जाएगी। और आप अपने हिसाब से फंदे डालिए, बॉर्डर बनाइए और बॉर्डर बनाने के बाद हमारी रो वन स्टार्ट होगी। तो देखिए, इसमें सबसे पहले हमारा अब दूसरा कलर आएगा, ब्लैक कलर हमने लिया है और ये one two three four five six फंदे हम ब्लैक के करेंगे और अब हमारा वाइट आएगा। One two three four five और एक सिक्स। अब हम सिक्स ब्लैक सिक्स वाइट पूरी रो में रिपीट करेंगे। ये one two three four five six फंदे ब्लैक और सिक्स फंदे वाइट के। बहुत इजी और सिंपल से हमारी ये डिज़ाइन है। कोई बिगनर्स भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकता है। तो देखिए, बस हमें सिक्स फंदे ब्लैक और सिक्स फंदे वाइट करते हुए आना है और लास्ट में देखिए फिर हमारे सिक्स वाइट हो गए हैं। और अब हम बैक साइड आ जाएंगे रो नंबर टू और इसमें हम वाइट फंदों को वाइट कलर से बनाएंगे जो हमारे सिक्स फंदे हैं और ब्लैक फंदों को ब्लैक कलर से। तो सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को हमें बनाना है। तो वाइट को वाइट और ब्लैक को ब्लैक हम करते हुए बनाएंगे। ये हमारी रो थ्री है और इसमें भी हम ये सिक्स फंदे जो ब्लैक हैं इसे ब्लैक से बनाएंगे। ये फोर हो गए, फाइव और एक सिक्स और वाइट फंदों को फिर हम वाइट से करेंगे। One two three four five और सिक्स। तो इस तरह से इस रो में भी हम ब्लैक फंदों को ब्लैक और वाइट को वाइट करते हुए बनाएंगे। और देखिए यहाँ पे हमने ब्लैक को ब्लैक और वाइट को वाइट करते हुए इस पूरी रो को बना लिया। फिर हम बैक साइड पे रो फोर आ जाएंगे और रो फोर में भी हम इस सिक्स वाइट को वाइट कलर से ही बनाएंगे और जो फंदे ब्लैक के हैं इसे हम ब्लैक से करेंगे। तो ये भी हमारे सिक्स फंदे हैं।
तो इसे भी हम ब्लैक से करेंगे। तो इस तरह से सेम कलर ब्लैक को ब्लैक और वाइट को वाइट करते हुए इस पूरी रो को हम बनाएंगे। ये देखिए फोर रो तक हमारी ये डिज़ाइन बन गई। अब इसके बाद हमें थोड़ी सी डिज़ाइन को चेंज करना है। तो हमें क्या करना है, जो शुरू के ये थ्री फंदे ब्लैक हैं इसे हम वाइट कर देंगे। ये वन टू और एक थ्री। और अब देखिए यहाँ से हमारी रो वन जैसे स्टार्ट थी वैसे ही हम बनाएंगे। ये one two three four five six, six फंदे ब्लैक और one two three four five six फंदे वाइट। फिर one two three four five six फंदे ब्लैक और one two three four five six फंदे वाइट के, one two three four five six फंदे ब्लैक। और जब लास्ट में आएंगे तो वन टू थ्री फंदे ही वाइट कलर से रहेंगे। और अब हम बैक साइड आ जाएंगे और बैक साइड पे हम सारे फंदों को ब्लैक को ब्लैक और वाइट को वाइट करते हुए बनाएंगे। और देखिए यहाँ पे फिर हमने रो थ्री और फोर सेम कलर बना लिया, जो फंदे वाइट को वाइट और ब्लैक को ब्लैक। हर चार सिलाइयों के बाद हमारी डिज़ाइन चेंज होगी। तो देखिए यहाँ पे हमने कैसे किया था, ये शुरू के थ्री फंदे को हमने वाइट किया था। अब हर बार ऐसे ही करना है, शुरू के ये तीन फंदे जो ब्लैक हैं वो हमें वाइट कलर से करना है। तो ये शुरू के ये थ्री वाइट हैं, इसे हम वाइट से ही करेंगे और इस तीन फंदे ब्लैक को भी वाइट कर देंगे, वन टू थ्री। तो स्टार्टिंग में अब हमारे सिक्स फंदे हो गए वाइट के। अब ब्लैक कलर से one two three four five six फंदे ब्लैक और one two three four five six फंदे वाइट के, one two three four five six black One, two, three, four, five, six हमारे वाइट से हो गए और one, two, three, four, five, six हमारे ब्लैक से। तो ये रो वन हमारी हो गई। अब तीन सिलाइयाँ फिर हम सेम कलर बनाएँगे, row number two, three, four. और देखिए यहाँ पे रो टू, थ्री, फोर मैंने चार सिलाइयाँ फिर सेम कलर कर ली और हर चार सिलाइयों के बाद फिर हमें कलर को चेंज करना है। तो ये ब्लैक वाले जो थ्री फंदे हैं ये हमारे वाइट हो रहे हैं, तो थ्री फंदे ये हो गए और वन टू थ्री फंदे ये, तो ये शुरू के सिक्स फंदे अब हमारे वाइट के हो जाएंगे और ये पहले वाले जो थ्री फंदे हैं इसे अब हम ब्लैक कलर से कर देंगे। ये वन टू थ्री फंदे ब्लैक और अब हमारा वाइट आएगा। वन टू थ्री फंदे, आखिरी के थ्री फंदे वाइट करेंगे और ये शुरू के ये थ्री फंदे वन टू और एक थ्री। तो अब देखिए यहाँ से फिर हमारी डिज़ाइन स्टार्ट हो गई। सिक्स फंदे वाइट हो गए और सिक्स फंदे हम ब्लैक कलर से बनाएंगे। ये फाइव और एक सिक्स, फिर one two three four five six, one two three four five six black, फिर one two three four five six हमारे वाइट और लास्ट के थ्री फंदे फिर ब्लैक कलर से बनेंगे। और फिर इसके बाद हम रो टू थ्री फोर फिर हम सेम कलर बनाएंगे। तो इस तरह से देखिए ये हर बार तीन तीन फंदे हमारे वाइट होते जाएंगे और इधर से भी वाइट के फंदे हमारे फिर आगे इस तरह से डिज़ाइन बनती जाएगी। और देखिए फिर हमने तीन सिलाइयाँ और सेम बना ली है और फिर यहाँ पे हमारा कलर चेंज होगा। तो देखिए अब one two three four five six फंदे ब्लैक और one two three four five six हमारे वाइट से। जैसा कि देखिए रो वन था वही रो वन अब हमारा यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से हमने कलर को चेंज करते हुए बनाया है और ये हमारी तिरछी धारी बनती गई है। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.